नमस्कार दोस्तों, 2019 का लोकसभा चुनाव आने वाला है और असहिष्णुता ब्रिगेड फिर से तैयारी कर चुकी है। इस बार इसका नेतृत्व फिल्म अभिनेता नसिरुद्दीन शाह करने जा रहे हैं। नसिरुद्दीन शाह ने फिर से वही दोहराया जो पहले की असहिष्णुता ब्रिगेड दोहरा चुकी है। पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी दोहरा चुके हैं कि मुझे डर लगता है, मेरे बच्चों को आगे डर लगता है। उन्होंने कहा कि उन्हें फिक्र होती है कि कहीं उन्हें किसी भीड़ ने घेर लिया और पूछा कि तुम हिंदू हो या मुसलमान। नसिरुद्दीन शाह ने 5 मुद्दे उठाए कि देश में कानून को हाथ में लेने की खुली छूट मिली हुई है, एक पुलिस अफसर से ज्यादा एक गाय की मौत को अहमियत दी जा रही है, पहला पॉइंट उनका। दूसरा, मुझे फिक्र होती है कि मेरे बच्चों की कल को उन्हें किसी भीड़ ने घेर लिया और पूछा कि तुम हिंदू हो या मुसलमान। तीसरा पॉइंट, मुझे गुस्सा आ रहा है। सही नजरिया रखने वाले हर इंसान को गुस्सा आना चाहिए, न कि डरना चाहिए। यह हमारा घर है, हमें यहाँ से कौन निकाल सकता है। चौथा पॉइंट, कानून को हाथ में लेने की खुली छूट मिली हुई है, यह जहर फैल चुका है, ये जिन्न अब बोतल में वापस नहीं होगा। छठा पॉइंट, कई इलाकों में हम देख रहे हैं कि एक पुलिस इंस्पेक्टर की मौत से ज़्यादा एक गाय की मौत को अहमियत दी जा रही है। ये नसिरुद्दीन शाह के पॉइंट हैं। नसिरुद्दीन शाह के भाई जो हैं लेफ्टिनेंट जनरल जमीर उद्दीन शाह, उन्होंने भी 18 साल बाद एक किताब लिखी, द सरकारी मुसलमान, और उन्होंने आरोप लगाया कि गुजरात के दंगे में मोदी ने बहुत लेट एक्शन लिया। ये दोनों अपने सगे भाई हैं। इनके एक मौसेरे भाई हैं डॉक्टर सैयद रिजवान अहमद, स्कॉलर हैं और इस्लामिक कुरीतियों पे वो तीखा प्रहार करते हैं। जब वो इस्लामिक कुरीतियों पर तीखा प्रहार करते हैं तो उनके मौसेरे भाई नसिरुद्दीन शाह और जमीरुद्दीन शाह बिलबिला उठते हैं। डॉक्टर सैयद रिजवान अहमद ने सवाल उठाया था कि आपने 18 साल बाद एक किताब लिखी है, 18 साल बाद आखिर क्यों? आपको तब क्यों नहीं याद आया जब गुजरात में दंगे चल रहे थे या उसके बाद? 18 साल बाद आपको कैसे याद आ रहा है, आखिर किस लिए? इसका जवाब है कि 2012 में जमीरुद्दीन शाह को यूपीए सरकार ने अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय का वाइस चांसलर बनाया था।
अब मैं इस पे विश्लेषण पढ़ाऊं उससे पहले आपको एक वीडियो यहाँ पे मैं चाहूंगा कि ये देख लीजिए। 45 सेकेंड का वीडियो है। एक मौलाना राहुल गांधी और गुलाम नबी आज़ाद के साथ कलमा पढ़ते हुए, इबादत करते हुए क्या बोल रहा है उसको भी सुनिए आप सब यहाँ पर।
है, ये तो अपना अपना नसीब है। सल्लु
और यही इसी के लिए ये भी आए हैं। इन्हें दौलत नहीं चाहिए, बल्कि इनके हाथ पे कुव्वत चाहिए। जो फिरका परस्त ताकतों से ये लड़ रहे हैं, रातों दिन एक किए हुए हैं, न सोने का वक्त है, न जागने का है, न चलने का है। बस यही एक अगर ख्वाहिश है इनकी, हिंदुस्तान से फिरका परस्ती खत्म हो जाए, भाईचारगी खत्म हो जाए। जिस अमन का पैगाम आप सिमनान की धरती में लेके आए थे हिंदुस्तान के अंदर, उसी अमन को चाहते हैं कि हिंदुस्तान में फिर वही अमन आ जाए। ताकत दीजिए, हिम्मत दीजिए, कुव्वत दीजिए कि फिरका परस्त ताकतों से पूरी तरीके से लड़ सके और फिर अमन अमान और शांति यहाँ पे पैदा कर सके।
वो क्या कह रहा है? वो कह रहा है इन्हें दौलत नहीं चाहिए, राहुल गांधी को दौलत नहीं चाहिए, इन्हें हाथ में कुव्वत चाहिए। जिन फिरका परस्त ताकतों से ये लड़ रहे हैं, रात दिन एक किए हुए हैं, न इन्हें सोने का वक्त है न जागने का वक्त है। हिंदुस्तान से फिरका परस्ती को ख़त्म करने की ताकत इनको दीजिए। शायद इस मौलाना को और शायद नसिरुद्दीन शाह को और शायद जमीरुद्दीन शाह को ये पसंद नहीं आ रहा कि 4.5 साल से इस देश में एक भी बम विस्फोट नहीं हुआ है, उनके बिरादर बम नहीं फोड़ पा रहे हैं। शायद इनकी बेचैनी है, इनको कोई याकूब मेमन पैदा नहीं हो पा रहा, कोई अफजल गुरु संसद पर हमला नहीं कर पा रहा, कोई इंडियन मुजाहिदीन दिल्ली की सरोजनी नगर में बम विस्फोट नहीं कर रहा, कोई दिल्ली के कनाट प्लेस में बम विस्फोट नहीं कर रहा, कोई मुंबई के 26/11 पर 26/11 की तरह हमले करने के लिए कोई कसाब पैदा नहीं हो पा रहा, कोई अजमेर ब्लास्ट नहीं कर पा रहा, कोई मक्का मस्जिद ब्लास्ट नहीं कर पा रहा, कोई बनारस के संकट मोचन मंदिर में बम नहीं फोड़ पा रहा। शायद नसिरुद्दीन शाह को ये दर्द है, चुभेगा इनको, लेकिन ये दर्द है। शायद जमीरुद्दीन शाह को ये दर्द है, शायद इस मौलाना को ये दर्द है कि मोदी सरकार आने के बाद हम आतंकवाद की वारदात को, दहशत को अंजाम नहीं दे रहे हैं, इसलिए राहुल गांधी चाहिए इनको, ताकि इनके हाथ में ताकत आए। वो ताकत जो बाराखंबा पे बम विस्फोट करता है, वो ताकत जो 26/11 को होटल में घुसकर मासूम लोगों पे कहर ढाता है, वो ताकत जो भारत के संसद पे हमला करता है, वो ताकत जो तीर्थ यात्रियों पे गोली बरसाता है, वो ताकत जो मंदिर को कब्जे में करता है, अक्षरधाम, वो ताकत इन्हें चाहिए। ये ताकत नहीं मिल रही है, इसलिए नसीरुद्दीन शाह को चुभ रहा है, नसीरुद्दीन शाह जैसे लोगों को चुभ रहा है। मोदी सरकार की एक सबसे बड़ी उपलब्धि है कि 4.5 साल में एक भी आतंकवादी वारदात शहरों में नहीं हुए। सारे आतंकवादी वारदात कश्मीर बॉर्डर एरिया पर रोक दिए गए हैं। एक हुए हैं अमृतसर में, खालिस्तानियों ने जो किए हैं वो भी जल्द पकड़े गए हैं। वहां भी कांग्रेस की सरकार है, हालांकि कैप्टन अमरिंदर बहुत देशभक्त हैं और उन्होंने कार्रवाई की है, लेकिन कांग्रेस की सरकार है इसलिए थोड़ी सी ढील मिल जाती है। लेकिन आतंकवादी बॉर्डर पे मारे जा रहे हैं। नसीरुद्दीन शाह को यह दर्द है कि आखिर 200-300 आतंकवादी क्यों मारे जा रहे हैं, पाकिस्तान के उनके बंधु क्यों मारे जा रहे हैं जो 47 के साथ अंदर आने चाहिए। शायद नसीरुद्दीन शाह को यह दर्द है, इसलिए उन्हें डर लग रहा है कि आतंकवादी मारे जा रहे हैं, हमें आतंकवादियों के सपोर्ट में आना चाहिए। शायद वो ये कह रहे हैं। चुभेगा नसीरुद्दीन शाह को, लेकिन ये सच है कि इस्लामिक आतंकवाद इन 4.5 सालों में कुचल दिया गया है। नसीरुद्दीन शाह और उनके भाई को शायद ये दर्द है। उनके भाई लेफ्टिनेंट रहे हैं, सेना प्रमुख, पहले सेना में रह चुके हैं, लेफ्टिनेंट जनरल जैसे पद पे। लेकिन 18 साल बाद जब उन्हें याद आता है कि गुजरात के दंगे में नरेंद्र मोदी की सरकार ने बहुत ढिलाई बरती, तो वो भूल जाते हैं कि इस पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्या है। वो सुप्रीम कोर्ट से ऊपर अपने आप को समझते हैं। शायद इन दोनों भाइयों को और इनकी बिरादर को ये डर है कि इस्लामिक आतंकवाद कुचल दिया गया है, कश्मीर में 200-250 आतंकवादियों को मार दिया गया है, किसी बुरहान वानी को उसके बिल में घुस के मारा गया है, किसी पाकिस्तान पे सर्जिकल स्ट्राइक करके मारा गया है। नसीरुद्दीन शाह को यह डर लग रहा है। नसीरुद्दीन शाह, राजदीप सरदेसाई, तीस्ता सीतलवाड़, इस तरह के जो लोग हैं वो जो बार बार ये कह रहे हैं कि एक गाय की मौत को अहमियत दी जा रही है, अहमियत दी जानी चाहिए, कानून सबके लिए बराबर है, ये वो भूल जाते हैं और ये वो नहीं कह रहे हैं। शायद उत्तर प्रदेश में गो हत्या प्रतिबंध दशकों से लागू है। वो एक अपराध है अगर कोई गाय को काटता है, और आप अपराधियों को प्रश्रय देने की बात कर रहे हैं मिस्टर नसीरुद्दीन शाह। अगर किसी ने गौ को काटा है तो कानूनन उसने अपराध किया है, क्योंकि वहां गौ हत्या प्रतिबंधित है। लेकिन आप चाहते हैं कि गौ हत्या पे बात ना हो, बात होगी, क्योंकि वह एक अपराध है। और अपराधियों के साथ खड़े होने की जो ये मेंटलिटी है, शायद वही भाजपा के सरकार में इनको उस मेंटलिटी को कुचलने के लिए सोशल मीडिया पे लोग लगातार प्रहार कर रहे हैं, ये इनको चुभ रहा है।
जो पुलिस इंस्पेक्टर मरा वो निंदनीय है और उसके जांच की जा रही है, उसके दोषियों को पकड़ा जा रहा है, लेकिन गाय के हत्यारे को भी पकड़ा जाना चाहिए, ये वो नहीं बोल रहे। वो इसलिए नहीं बोल रहे क्योंकि गाय की हत्या भी कानूनन वहां अपराध है। ये वो लोग हैं जिन्होंने मॉब लिंचिंग की जो पहली घटना हुई थी हमारे दादरी में, उत्तर प्रदेश में, बछड़े को किसी गांव के किसी व्यक्ति के बछड़े को मारकर खा गया था और उस पर जब फॉरेंसिक रिपोर्ट आई उसको इन लोगों ने दबा दिया था। जहां यह अपराध है, सौ ट्रैफिक वायलेशन अपराध है या नहीं है? और आप कहेंगे ट्रैफिक पर ध्यान दिया जा रहा है। कानून कानून होता है। गो हत्या एक अपराध है उत्तर प्रदेश में और इस पे ध्यान दिया जाना चाहिए, गो हत्यारों को पकड़ा जाना चाहिए। इसलिए अगर आपको डर लगता है कि आप मुसीबत में हैं हम, तो आपको डरना चाहिए, क्योंकि आप कानून, आप वो उस बिरादरी से ताल्लुकात रखते हैं जो हर शहर में एक नो एरिया जोन बनाकर रखता है, जहां पुलिस वाले तक नहीं घुस पाते, जहां आम आदमी तक नहीं घुस पाता। पूरे हिंदुओं के मोहल्ले में एक दो मुसलमान हो तो बहुत आसानी से जी लेता है मिस्टर नसिरुद्दीन शाह, लेकिन पूरे मुसलमानों के मोहल्ले में अगर एक हिंदू परिवार हो वो नहीं जी पाता। ऐसा क्यों? और नसिरुद्दीन शाह, आपको डर क्यों नहीं लगा? ये आपको जब 2012 में आसाम में दंगे हुए थे और आपकी सरकार थी यूपीए की ना, क्योंकि आपको अभी चुभ रहा है क्योंकि नरेंद्र मोदी सरकार ने आतंकवादियों को कुचल दिया, इसलिए आपको डर लग रहा है। लेकिन 2012 में आसाम में जो मूल बोडो जनजाति के लोग हैं, 4 लाख बोडो जनजाति को जब शरणार्थी शिविर में रहने के लिए बाध्य किया जाता है बांग्लादेशी मुसलमानों के कारण, 2012 में चूंकि आपकी सरकार है जो आपके खर्च उठाती थी, जो आपको नाजो नखरा आपका उठाती थी, तब आप खामोश थे। 1983 में 5000 मुसलमानों का इसी असम में नरसंहार हुआ था, नेल्ले नरसंहार। शायद आप तब चुप थे, उस समय आपकी जुबान बंद थी। जब आपकी सरकार इसी 1984 में आज कांग्रेस के लोगों को जब सजा सुनाई जा रही है तो आपको डर लग रहा है। 84 में 7000 सिखों को काट दिया गया था, तब आपको डर नहीं लगा था मिस्टर नसिरुद्दीन शाह। 90 के दशक में कश्मीर से हिंदुओं को काट के मार के भगा दिया गया था, तब आपको डर नहीं लगा था मिस्टर शाह। लेकिन आज आपको डर लग रहा है क्योंकि आपकी बिरादरी के लोग यहां बम नहीं फोड़ पा रहे। आपकी बिरादरी में मुसलमानों को नहीं कह रहा, आपकी बिरादरी जो देश तोड़ने वाले लोग हैं, आपकी थिंकिंग देश तोड़ने वाली है, आप देश का अपमान कर रहे हैं।
आपके भाई भी मुस्लिम हैं, डॉक्टर सैयद रिजवान अहमद, वो तो मैं उनको नहीं कर रहा, मैं उन जैसे लोगों को सम्मान करता हूं, वो मुसलमान, ऐसे मुसलमानों का मैं सम्मान करता हूं। लेकिन जब वो इस्लाम की कुरीतियों पर प्रहार करते हैं तो आपको बेचैनी होने लगती है। आप ट्रिपल तलाक के समर्थक हैं, आप हलाला के समर्थक हैं, आप बहुविवाह के समर्थक हैं, क्योंकि सैयद रिजवान अहमद इस पर ही हमला करते हैं और आप बेचैन होकर बिलबिला के मीडिया के जरिए अपनी बात रखते हैं। इसलिए मिस्टर नसिरुद्दीन शाह, आप बताइए कि आपको डर किस बात से लग रहा है? क्या फिर से कोई अफजल पैदा नहीं हो पा रहा इसलिए? क्या फिर से कोई बुरहान वानी पैदा नहीं हो पा रहा इसलिए? या फिर से कोई याकूब मेमन पैदा नहीं हो पा रहा इसलिए? नसिरुद्दीन शाह, आपकी नीयत में खोट है। जिस देश के 80% हिंदुओं ने आपको सम्मान दिया, आपकी फिल्मों को सर आंखों पे उठाया, आप अल्पसंख्यक के नाते कभी अपनी इतने बड़े स्टार नहीं हो सकते थे, आज आप उसका अपमान कर रहे हैं। इसलिए मिस्टर नसिरुद्दीन शाह, दुखता है मन, पर आप जैसे फिरका परस्तों का चेहरा समाज में आना जरूरी था। ये तो शुक्र मनाता हूं कि 2014 में सरकार बदल गई, वो सरकार जिन्होंने आप लोगों का राशन पानी बंद कर दिया और आपका असलियत समाज के समक्ष आ गया। धन्यवाद।